हेलो फ्रेंड, आप सभी का मेरे YouTube channel the future classes में स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Electromagnetic Induction, यानी कि मैग्नेट द्वारा electricity कैसे जनरेट किया जाता है, इस टॉपिक में आज हम कवर करेंगे। इससे पहले वाले टॉपिक में हम पढ़ चुके हैं कि कैसे electricity द्वारा मैग्नेटिक फील्ड को जनरेट किया जाता था, जिसे इलेक्ट्रोमैग्नेट बोला जाता था। ठीक है, तो Electromagnetic Induction होता क्या है? The production of electricity from magnetism is called electromagnetic induction. अगर किसी magnetism द्वारा electricity को जनरेट किया जाए उस प्रोसेस को हम बोलेंगे Electromagnetic Induction. ठीक है, current produce by moving a straight wire in a magnetic field और by moving a magnet coil is called induced current. वह करंट जो अगर मैग्नेटिक फील्ड में स्ट्रेट वायर को मूव किया जाए, मतलब कि अगर हम कोई मैग्नेट हो, ठीक है, इस मैग्नेट के अंदर अगर किसी स्ट्रेट वायर को हम बार बार मूव करें, मान लीजिए स्ट्रेट वायर है, इसको बार बार आगे पीछे आगे पीछे ले जाएं, मूव करने की वजह से इसमें करंट जो प्रोड्यूस होगा उसको हम बोलेंगे induced current. या तो इस वायर को मूव करेंगे और इस मैग्नेट को स्टेशनरी रखेंगे, या तो इस वायर को हम स्टेशनरी रखेंगे, ठीक है, और इस मैग्नेट को मूव करेंगे। मतलब कि जैसे मान लीजिए एक coil है, ये सर्कुलर coil है, ठीक है, अब इस coil को हम अगर स्टेशनरी रखें और इसमें मैग्नेट को मूव करें, ठीक है, तो भी हमारा क्या होगा, electricity जनरेट होगा। ठीक है, या तो मैग्नेट को स्टेशनरी रखें और वायर को मूव करें तब भी हमारा electricity जनरेट होगा। इस electricity जो जनरेट हुआ है इस प्रोसेस की वजह से, उसे हम बोलेंगे induced current. The phenomena of electromagnetic induction was discovered by British scientist Michael Faraday and American scientist Joseph Henry in 1831। ये फिनोमिना जो Electromagnetic Induction है, इसको ब्रिटिश साइंटिस्ट माइकल फराडे ने और अमेरिकन साइंटिस्ट जोसेफ हेनरी ने 1831 में डिस्कवर किया था। ठीक है, तो पहले हम देख लेते हैं कि ये जो electricity जनरेट होता है वो किस वजह से जनरेट होता है, उसके बारे में हम आइए देखते हैं, इसके पीछे बेसिक साइंस क्या होता है। तो पहले हम देखते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है। The total number of magnetic field line passing through a given area is called magnetic flux through that area. अगर मान लीजिए कोई गिवन एरिया हो, मान लीजिए ये एरिया हो, ठीक है, सर्कुलर एरिया है, इसके द्वारा जितना भी मैग्नेटिक फील्ड लाइन पास करेगा, मान लीजिए ये सब मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, ये इस एरिया में जितना मैग्नेटिक फील्ड पास करेगा वो इसका क्या बोला जाएगा, इस एरिया का मैग्नेटिक फ्लक्स बोला जाएगा। ठीक ना, तो किसी गिवन एरिया द्वारा जितना मैग्नेटिक फील्ड लाइन पास होता है उस एरिया का मैग्नेटिक फ्लक्स वो बोला जाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, जिसका एसआई यूनिट वेबर होता है, जिसे डब्ल्यू बी से डिनोट किया जाता है। ठीक है, तो बेसिकली जो electromagnetic induction होता है वो इस मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने की वजह से होता है। अगर इस एरिया द्वारा बार बार मैग्नेटिक फ्लक्स मतलब मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंज हो, मतलब पहले दो हो, फिर तीन हो, फिर पाँच हो, फिर कम हो, मतलब इंक्रीज होता जाए डिक्रीज होता जाए, इंक्रीज होता जाए, तो मैग्नेटिक फ्लक्स फ्लक्स के चेंज होने की वजह से क्या होगा, इसमें ईएमएफ जिसे इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स बोला जाता है वो जनरेट होता है, जिसे वोल्टेज भी बोला जाता है, ईएमएफ को वोल्टेज भी बोला जाता है। तो इस मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने की वजह से इसमें ईएमएफ जनरेट होता है, जिसकी वजह से हमारा करंट जनरेट होता है। हमको मालूम है जब वोल्टेज वहाँ पे क्रिएट होगा इसके चारों तरफ तो करंट इंड्यूस होगा इसमें, ठीक है। तो उस इंड्यूस, उस करंट को हम बोलेंगे induced current, ठीक है। तो बेस, बेसिक हमारा यही होता है कि मैग्नेटिक फ्लक्स अगर किसी एरिया, गिवन एरिया में चेंज हो रहा हो बार बार, तो उसमें करंट जनरेट होगा, जिसे हम induced current बोलेंगे और उस प्रोसेस को बोलेंगे हम electromagnetic induction, ठीक है। अब गैल्वेनो, गैल्वेनोमीटर क्या होता है? Galvanometer is a instrument that can detect the presence of current in a circuit. Galvanometer एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो क्या करता है, करंट के प्रेजेंस को डिटेक्ट करता है कि इस वायर में या इस इंस्ट्रूमेंट में करंट है या नहीं है, वो बताएगा गैल्वेनोमीटर, ठीक है। It can deflect either left और right of zero mark depending on direction of current. ये लेफ्ट या राइट में क्या होगा, डिफ्लेक्ट होगा, जो डायरेक्शन ऑफ करंट को बताएगा। मतलब गैल्वेनोमीटर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो करंट के प्रेजेंस को तो डिटेक्ट करता ही है, लेकिन उसका डायरेक्शन भी बताता है कि हमारा करंट का डायरेक्शन लेफ्ट टू राइट है या राइट टू लेफ्ट है। मान लीजिए ये गैल्वेनोमीटर है और ये वायर है, तो हमारा पहले अगर करंट नहीं फ्लो हो रहा होगा तो हमारा गैल्वेनोमीटर का जो नीडल होगा वो स्ट्रेट होगा, ठीक है, जीरो पे। लेकिन अगर करंट मान लीजिए लेफ्ट टू राइट जा रहा है, मतलब इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो हमारा गैल्वेनोमीटर का जो नीडल है वो इस लेफ्ट राइट की तरफ डिफ्लेक्ट हो जाएगा। लेकिन अगर राइट टू लेफ्ट जा रहा होगा करंट हमारा, तो गैल्वेनोमीटर का जो, जो नीडल है वो राइट की तरफ, लेफ्ट की तरफ क्या होगा, डिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो बेसिकली गैल्वेनोमीटर जो होता है वो करंट के डायरेक्शन को शो करता है, ठीक है। नहीं तो वोल्ट मीटर भी हम यहाँ यूज कर लेते, लेकिन वोल्ट मीटर जो होता है करंट के डायरेक्शन को इंडिकेट नहीं करता है, बस वोल्ट मीटर नहीं, सॉरी ए मीटर, ठीक है। ए मीटर हम यूज कर सकते थे, लेकिन ए मीटर जो होता है वो करंट के डायरेक्शन को शो नहीं करता है, वो बस करंट को मेजर करता है कि कितना करंट पास हो रहा है। तो इसलिए गैल्वेनोमीटर जो होता है हम यहाँ पे इस electromagnetic induction में, क्योंकि हमको देखना भी है कि करंट जो है, करंट का डायरेक्शन राइट टू लेफ्ट है या लेफ्ट टू राइट है, इसकी वजह से हम इस प्रोसेस में हम गैल्वेनो, गैल्वेनोमीटर ही यूज करते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं electromagnetic induction by using a coil and bar magnet. अगर हम coil और bar magnet का यूज करके कैसे electromagnetic induction क्या होता है, प्रोड्यूस होता है, ठीक है।
तो यहाँ पे देखते हैं, जैसे मान लीजिए ये coil है हमारा, ये coil दिख रहा है ना, ये coil है। अब ये coil क्या होगा, एक गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर से क्या होगा, कनेक्टेड होगा, ठीक है। और ये हमारा bar magnet है और bar magnet से ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या हो रहा है, निकल रहा है, ठीक है। तो अगर स्टेशनरी है bar magnet तो देख रहे हैं हमारा number of magnetic field line क्या है, एक ही इंटर हो रहा है इस coil में, ठीक है। इस coil में एक ही magnetic field line generate enter होगा, जिसकी वजह से इसका मैग्नेटिक फ्लक्स जो, जो होगा वो बहुत कम होगा, ठीक है। जितना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइन इंटर होगा उतना ही ज़्यादा उसका मैग्नेटिक फ्लक्स होगा। तो स्टेशनरी है, मूव नहीं कर रहा है, तो मैग्नेटिक फ्लक्स इसका कम है क्योंकि एक ही मैग्नेटिक फील्ड लाइन इसमें इंटर हो रहा है। लेकिन जब इस bar magnet को धीरे धीरे इसके अंदर हम मूव करेंगे, इस coil के अंदर मूव करेंगे, तो इसका मैग्नेटिक फील्ड लाइन देखिए इंक्रीज हो रहा है, मतलब इसमें जो इंटर हो रहा है मैग्नेटिक फील्ड लाइन वो ज़्यादा इंटर होगा, जिसकी वजह से इसका मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो मैग्नेटिक फ्लक्स पहले कम था, अब मैग्नेटिक फ्लक्स ज़्यादा हो गया, मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज आया। तो मैग्नेटिक फ्लक्स जब चेंज आता है तब क्या होता है, ईएमएफ जनरेट होता है, जिसे वोल्टेज बोलते हैं। तो इसके चारों तरफ वोल्टेज जनरेट होगा, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा, करंट इंड्यूस होगा, और इस करंट को induced current बोलते हैं और इस प्रोसेस को electromagnetic induction कहते हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं यहाँ पे, a coil of insulated copper wire is connected to a galvanometer. जो coil है वो गैल्वेनोमीटर मीटर से क्या होगा, कनेक्टेड होगा। अब bar magnet is held near the coil initially, जो bar magnet है उसको इनिशियली हम वहाँ पे रखेंगे, ठीक है। गैल्वेनोमीटर शो जीरो डिफ्लेक्शन, अभी स्टेशनरी पे है तो इसलिए गैल्वेनोमीटर जो होगा जीरो डिफ्लेक्शन दिखाएगा, कोई डिफ्लेक्शन नहीं दिखाएगा। When the magnet is moved toward the coil, a momentary deflection is observed in galvanometer toward one side. जब ये बार एक इसमें coil में मूव करेंगे तो जो गैल्वेनोमीटर होगा वो मोमेंट्री डिफ्लेक्शन शो करेगा एक साइड में, ठीक है। मान लीजिए बार मूव कर रहे हैं तो डिफ्लेक्शन हो सकता है राइट की तरफ दिखा, दिखा रहा हो, क्योंकि करंट इस साइड पे मूव कर रहा होगा, ठीक है। तो जैसे जैसे हम बार को अंदर ले जाएंगे तो ये जो गैल्वेनोमीटर है वो मोमेंट्री मतलब थोड़ा सा ही मूव करेगा, ऐसा नहीं है बार बार मूव करेगा। जैसे जैसे अंदर ले जाएंगे वैसे एक बार मूव करेगा, फिर जाके स्टेशनरी हो जाएगा, ठीक है। When the magnet is moved away from the coil, a momentary deflection is observed in galvanometer in opposite direction. और जब हम जैसे अभी अंदर ले जा रहे थे तो हमारा जो डिफ्लेक्शन था वो राइट साइड की तरफ था, लेकिन जैसे ही हम मैग्नेट को अंदर से बाहर ले जाएंगे तब भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, क्योंकि पहले जब अंदर ले जा रहे थे तो मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो ज़्यादा हो रहा था, मतलब मैग्नेटिक फील्ड लाइन ज़्यादा इंटर हो रहा था। और जैसे जैसे हम मैग्नेटिक bar magnet को बाहर ले आएँगे तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होगा, डिक्रीज होगा, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो इंटर हो रहा था ज़्यादा वो क्या होगा, धीरे धीरे कम होगा मैग्नेटिक फील्ड लाइन, जिसकी वजह से क्या होगा, उसमें फ्लक्स में चेंज आएगा, मतलब डिक्रीजिंग होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, उसमें करंट जनरेट होगा। लेकिन अब जो करंट जनरेट होगा वो अपोजिट डायरेक्शन में होगा, ठीक है। जो पहले लेफ्ट टू राइट जा रहा था, अब जो करंट जनरेट होगा वो राइट टू लेफ्ट होगा। तो इसमें भी थोड़ा सा एक बार बस डिफ्लेक्ट करेगा, फिर जाके स्टेशनरी हो जाएगा। So when the direction of movement of magnetic change, then the direction of current produce is also change. जब मूवमेंट का, जो मैग्नेट का मूव मूवमेंट हो रहा है, पहले राइट टू लेफ्ट फिर लेफ्ट टू राइट हो रहा है, तो उसकी वजह से जो करंट का डायरेक्शन भी हो रहा है चेंज हो जा रहा है, ठीक है। मतलब अगर जब भी हम मैग्नेट को अंदर ले जाएँगे तो हमारा करंट का डायरेक्शन दूसरा रहेगा, और जब बाहर ले जाएँगे तो करंट का डायरेक्शन दूसरा हो जाएगा। तो मतलब मैग्नेट का डायरेक्शन चेंज करेंगे मूवमेंट का, तो करंट का डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगा, जिसकी वजह से हमारा जो करंट इंड्यूस होगा, मतलब करंट, करंट जो जनरेट होगा इस प्रोसेस में, उसे बोलेंगे हम अल्टरनेटिंग करंट, क्योंकि हमारा जो करंट है वो बार बार उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है। जब भी टर्मिनल या पोलैरिटी चेंज होती है करंट की, तो इसको हम अल्टरनेट करंट करते हैं। मतलब अगर मान लीजिए कि पहले पॉजिटिव हमारा इधर हो, ठीक है, और निगेटिव इस साइड हो, फिर क्या हो, फिर कुछ देर बाद निगेटिव इस साइड हो और पॉजिटिव इस साइड हो जाए, ठीक है, तो हमारी पोलैरिटी चेंज हो रही है, पॉजिटिव निगेटिव का डायरेक्शन हमेशा चेंज हो रहा है, तो करंट का डायरेक्शन भी चेंज होगा। तो ऐसे करंट जो जनरेट होता है उसे हम अल्टरनेट करंट बोलते हैं। और जिसका करंट का डायरेक्शन सेम होता है, मतलब पॉजिटिव हमेशा फिक्स रहेगा इधर और निगेटिव इधर से, जैसे बैटरी में, बैटरी में पॉजिटिव निगेटिव कभी चेंज नहीं होता है, जिधर पॉजिटिव होगा हमेशा पॉजिटिव होगा, जिधर निगेटिव होगा उधर हमेशा निगेटिव होगा। तो उस टाइप में जो करंट जनरेट होता है उसे हम डायरेक्ट करंट बोलते हैं, ठीक है। तो इस प्रोसेस में हम देख रहे हैं बार बार क्या हो रहा है, करंट का डायरेक्शन चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से जो करंट इंड्यूस होगा उसे हम क्या बोलेंगे, अल्टरनेट करंट, ठीक है। अब देखिए जो, जो करंट जनरेट होगा वो किस किस चीज़ पे डिपेंड करेगा, उसका मैग्नीट्यूड जो होगा वो किस किस चीज़ पे डिपेंड करेगा वो देख लेते हैं। Winding the coil on soft iron core, जो कॉयल होगा जितना ज़्यादा वाइंडिंग होगा, ठीक है, मान लीजिए एक कॉयल है, जितना ज़्यादा, सॉरी, जितना ज़्यादा इसको कॉइलिंग करेंगे, ठीक है, उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है, इसकी कॉइलिंग नंबर पे डिपेंड करेगा, ठीक है, वही दिया है। Increase the number of turn in a coil, coil का जितना नंबर ऑफ टर्न बढ़ाएँगे उतना ही ज़्यादा उसमें करंट इंड्यूस होगा, ठीक है। Winding the coil on soft iron core, अगर ये जो वाइंडिंग है वो सॉफ्ट आयरन कोर पे अगर करेंगे तो भी क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड उसका मैग्नेटिक फील्ड जन, मतलब इंक्रीज होगा और उसमें करंट भी जो इंड्यूस होगा वो भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है।
By increasing the strength of magnet, अब इस मैग्नेट का जो हम इसमें मूव करा रहे थे उसका स्ट्रेंथ अगर हम बढ़ा दें तो भी क्या होगा, इसमें जो करंट इंड्यूस होगा वो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। By increasing the speed of rotation of coil, इस coil का या इस मैग्नेट का जो मूव कर रहा है इसके अंदर, ठीक है, उन दोनों का स्पीड अगर इंक्रीज कर दें तो भी हमारा जो करंट इंड्यूस होगा वो क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। मतलब कि या तो नंबर ऑफ टर्न बढ़ा दें, ठीक है, या तो इसके अंदर सॉफ्ट आयरन कोर रख दें, या तो मैग्नेट जो मूव कर रहे हैं उसका मैग्नेटिक फील्ड बढ़ा दें, ठीक है, या तो क्या हो, जो स्पीड है रोटेशन का मैग्नेट का या coil का उसको इंक्रीज कर दें। इन सब केस में क्या होगा, करंट जो इंड्यूस होगा उसका जो पावर होगा या मैग्नीट्यूड होगा वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो याद रखिए ये सब पॉइंट कि किस किस वजह से हमारा क्या होगा, करंट का मैग्नीट्यूड बढ़ेगा, ठीक है। आगे हम देख लेते हैं electromagnetic induction using two coil. अगर हम अभी तो एक coil use कर रहे थे, अब हम अगर दो coil use करें तो हमारा जो करंट इंड्यूस होगा वो कैसा होगा। अब देखिए इसमें क्या होता है कि हम दो coil लेंगे, ठीक है। एक coil को हम क्या करेंगे, बैटरी से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। coil वन जिसको हम क्या किए हैं, एक बैटरी से कनेक्ट कर दिए हैं, ये स्विच है, ठीक है। और दूसरे coil को क्या करेंगे हम, गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट कर देंगे, और ये दोनों coil एक दूसरे से क्या होंगे, अटैच नहीं होंगे, मतलब फिजिकली टच नहीं किए होंगे, ठीक है, एक दूसरे से अलग होंगे। और ये जिस पे इसको कॉइलिंग किया गया है ये नॉन कंडक्टिंग होगा, ताकि ये दोनों क्या हों, मिक्स ना हो या कनेक्ट ना हो, ठीक है। तो ये जो coil, दोनों coil है वो जिस पे रैप किया गया है, कॉइलिंग किया गया है, वो नॉन कंडक्टर होगा, ठीक है। और पहले coil का नंबर जो होगा, टर्न, नंबर ऑफ टर्न जो होगा ज़्यादा होगा, और दूसरे coil का नंबर ऑफ टर्न कम होगा, ठीक है। तो इस coil को हम बैटरी से कनेक्ट कर देंगे और जिसका नंबर ऑफ टर्न कम है उस coil को हम किससे, गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो पहले हम प्रोसेस देख लेते हैं क्या क्या होता है। देखिए जब बैटरी से कनेक्ट करते हैं, स्विच ऑन करेंगे तो क्या होगा, हमारा पॉजिटिव टर्मिनल से करंट फ्लो होगा। अब करंट फ्लो होगा तो इस coil में जब करंट फ्लो होगा तो क्या होगा, इसमें मैग्नेटिक फील्ड इंडक्ट क्या होगा, इंड्यूस होगा, ठीक है ना, जिसे इलेक्ट्रो जिसे क्या बोलते हैं हम, इलेक्ट्रोमैग्नेट, ठीक है ना। अब इस करंट की वजह से इसमें क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा, जिसका मैग्नेटिक फील्ड लाइन होगा कुछ। मान लीजिए इसमें करंट इंड्यूस हुआ, अब इसकी वजह से इसके, इसके अंदर एक bar magnet की तरह मैग्नेटिक फील्ड लाइन जनरेट होगा, ठीक है, ऐसे ऐसे मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या होगा, इसमें इंड्यूस होगा जब भी करंट हमारा क्या होगा, फ्लो होगा, ठीक है।
तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या होगा, कुछ मैग्नेटिक फील्ड लाइन इसमें इंटर होगा। अब मैग्नेटिक फील्ड लाइन जब इसमें इंटर होगा तो इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा। अब मैग्नेटिक फ्लक्स जब चेंज होगा तो उसमें क्या होगा, इस coil में करंट इंड्यूस होगा, जिसकी वजह से ये जो गैल्वेनोमीटर है वो उसका डायरेक्शन क्या होगा, एक साइड में डिफ्लेक्ट होने लगेगा। और जैसे हम इसको स्विच ऑफ करेंगे तो देखिए अगर छोड़ देंगे तो क्या होगा, धीरे ये फिर से अपने पोजीशन पर आ जाएगा। ऐसा नहीं है कि बार बार ये पोजीशन ऐसा ही दिखाएगा, ठीक है, क्योंकि मैग्नेटिक फ्लक्स एक बार चेंज होगा जब ऑन करेंगे, ठीक है, और उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड लाइन तो उसमें उतना ही रहेगा ना, फ्लक्स चेंज नहीं हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंज नहीं होगा, तो जिसकी वजह से करंट इंड्यूस नहीं होगा, ये क्या होगा, फिर से स्टेशनरी पोजीशन पर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन जैसे इसको ऑफ करेंगे तो फिर फ्लक्स इसमें चेंज होगा, फिर क्या होगा, इसमें डिफ्लेक्शन होगा, जिस अब ये डिफ्लेक्शन क्या होगा, अपोजिट साइड में होगा, क्योंकि क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो डिक्रीज हो रहा है, तो डिक्रीज होगा तो इसमें जो करंट इंड्यूस होगा उसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा, जिसकी वजह से अब डिफ्लेक्शन क्या होगा, अपोजिट साइड में हो जाएगा, ठीक है। पहले इस साइड में था, अब इस साइड में जाएगा, ठीक है। तो इसको, इस प्रोसेस को जब बार बार करेंगे, एक बार स्विच ऑन करेंगे, एक बार स्विच ऑफ करेंगे, तो इसमें बार बार क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, जिसकी वजह से इसमें क्या होगा, करंट इंड्यूस होगा, एक बार इस डायरेक्शन में, एक बार इस साइड डायरेक्शन, मतलब एक बार राइट की तरफ और एक बार लेफ्ट की तरफ। बार बार जब जितनी जितनी स्पीड से हम इसको स्विच ऑन ऑफ करेंगे उतनी स्पीड से इसमें करंट इंड्यूस होगा, ठीक है। तो पहले इस पर प्रोसेस देख लेते हैं। Two coil of insulated copper wire, a primary coil one which is connected to cell and tap key and a secondary coil two connected to galvanometer. जो दो coil हैं, एक पहला, पहला जो coil है वो बैटरी से कनेक्ट होगा, दूसरा coil जो होगा गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट होगा। When current is passed through coil 1 due to which magnetic field near coil 2 increase, so galvanometer show momentary deflection toward one side. जब इस coil में करंट प्रोड्यूस होता है या करंट फ्लो होता है तो इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन जनरेट होता है जो इसमें इंटर होता है, जिसकी वजह से इसका मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है, तो ये गैल्वेनोमीटर क्या होगा, वो एक तरफ क्या होगा, इसका नीडल डिफ्लेक्ट होगा, ठीक है। When current in coil switch off, जब इसका करंट जो होगा स्विच ऑफ कर देंगे, due to which magnetic field near coil two decrease, so galvanometer show momentary deflection in opposite direction. जब इस, इसका, अ, करंट स्विच ऑफ कर देंगे तो इसमें क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड बंद हो जाएगा, तो इसमें क्या होगा, फिर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, जिसकी वजह से इसमें करंट जनरेट होगा। अब ये करंट जो जनरेट होगा वो अपोजिट डायरेक्शन में होगा, ठीक है। Through this process changing magnetic field in a conductor induce a current in another conductor near, near it is called electromagnetic induction. इस प्रोसेस में जब भी किसी एक coil के पास दूसरा coil कोई रखा जाए जिसमें करंट फ्लो हो रहा हो और उसमें मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा होगा, तो जिसकी वजह से इसके पास जो coil होगा उसका मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा और उसमें करंट जनरेट होगा, और इस करंट को हम बोलेंगे electromagnetic induction, ठीक है।
ये जो induced current जनरेट हुआ है इसका डायरेक्शन हम कैसे पता करेंगे? वो पता करेंगे हम Fleming right hand rule for direction of induced current. तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल इससे पहले हम जो यूज़ कर रहे थे उसके किस लिए यूज़ कर रहे थे, वो डायरेक्शन ऑफ फोर्स या मोशन के लिए, ठीक ना। अगर हमारा करंट का डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन मालूम होता था तो हम फोर्स या मोशन किस डायरेक्शन में होगा उसको पता करने के लिए हम Fleming left hand rule use करते थे। लेकिन अगर हमको मोशन का डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन मालूम हो तो करंट जो जनरेट होगा उसका डायरेक्शन हम कैसे पता करेंगे, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल से, ठीक है। तो सेम प्रोसेस वही है, बस हमारा लेफ्ट हैंड की जगह पे राइट हैंड यूज का होगा। हमारा थंब, फोर फिंगर और सेंटर फिंगर को हम क्या करेंगे, म्यूचुअली परपेंडिकुलर स्ट्रेच कर लेंगे। हमारा फोर फिंगर क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड को शो करेगा, थंब हमारा मोशन ऑफ कंडक्टर को शो करेगा। तो हमारा जिस जिस डायरेक्शन में सेंटर फिंगर होगा वो हमारा induced current को के डायरेक्शन को शो करेगा। Thank you.